हेलो इंजीनियर्स, आज के इस सेशन में हम तीन ड्राइंग अगेन करने वाले हैं। ये एक रहा, ये दूसरा रहा और ये मेरा तीसरा ड्राइंग रहा। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने बना लिया है। पहला तो ये है हमारा, देख सकते हो, और दूसरा जो है हमारा ये वाला है, सी ये हो गया दूसरा वाला, और तीसरा वाला ये वाला है। ठीक है, चलिए, तो ये देखिए, जो भी मैं बताता हूँ उसको साथ साथ में करते जाइए आप भी, ठीक है, नहीं तो क्या होगा कि आप भूल जाते हो। तो मैंने बनाया, आपने पूरा लेक्चर देखा तो उसको प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है, तुरंत फौरन। इस ऐसा नहीं कि शाम में कर लेंगे या सुबह में कर लेंगे या बाद में कर लेंगे। देखो बच्चे, काम की चीज़ें करने में जो है ना वो आलस आती है, अच्छी चीज़ें करने में आपको मन नहीं करेगा, बट करेंगे तो आपको फ़ायदा देगा। ठीक है, चलिए, तो फिर उम्मीद करता हूँ पिछले सेशंस में भी आपने जो भी असाइनमेंट्स देखे हैं उसको भी आपने बना के रख लिया होगा, ठीक, और ये भी बनाएंगे आप, क्योंकि अल्टीमेटली आपको करना ही पड़ेगा। अगर आप इंजीनियरिंग कर रहे हो, मैकेनिकल, ऑटोमोबाइल प्रोडक्शन या डिप्लोमा कर रहे हो, आईटीआई कर रहे हो, तो ये सॉफ्टवेयर्स आपको आने वाले दिन में सीखना ही पड़ेगा, कहीं ना कहीं तो जाना ही पड़ेगा। इससे अच्छा है कि यहीं से सीखो। DigitalCADD आपको एकदम बिल्कुल कम फीस में बेस्ट क्वालिटी का ट्रेनिंग देता है। इवन किसी भी तरह से कोई परेशानी आती है तो आप हमें कॉल कर सकते हो। ठीक है, तो प्रीमियम कोर्स के लिए DigitalCADD App को इंस्टॉल करो अब भी कब भी। ठीक है, चलो शुरू करेंगे। तो सबसे पहले तो आप इस ड्राइंग को अच्छे से देख लीजिए, कहाँ से शुरुआत करनी है, कौन सा सर्कल हमें पहले बनानी है, ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से ऑब्जर्व करना होगा। तो प्लानिंग ये है कि आप देख सकते हो, ये बीच वाला बनाएंगे पहले, उसके बाद ये बनाएंगे, उसके बाद ये दोनों बनाएंगे। यहाँ दोनों लाइन लगे, ठीक है, डायमेंशंस वगैरह सब कुछ प्रॉपरली दिया हुआ है। तो चलिए फिर स्टार्ट करेंगे। Solidworks ले लिया, नया फाइल पार्ट, then okay. यहाँ स्केच में जाना है और फ्रंट प्लेन को ले लेना है। यहाँ आप सेंटर लाइन ले लो, इन्फिनाइट ले लेंगे तो अच्छा रहेगा इस तरह से, then okay, then close it. अभी सबसे पहला तो हमें एक सर्कल लेना है जिसका डायमीटर 56 का है। ये लिया सर्कल, ऐड डायमेंशन, और यहाँ 56 ले लेता हूँ, इंटर कर दिया। अगला क्या है, ये इसका, ये 120 का है, तो आप यहाँ पे क्लिक कीजिए, ये टोटल 120 एंटर। उसके बाद क्या करना है, 120 हो गया। उसके बाद पीसीडी ले लेते हैं। पीसीडी कितने का है, 219। यहाँ पे क्लिक करूंगा, 219 एंटर, पीसीडी है ये। उसके बाद यहां पर भी हम दो सर्कल ले लेते हैं। डायमेंशन क्या दिया, 40 एंड 60 का, तो यहां लेंगे तो ज्यादा बेहतर रहेगा, मतलब इधर 40 एंटर 60 एंटर, स्किप कर देता हूं। अब ये प्रिसीजन जरा हम कंट्रोल कर लेते हैं। यहां पे जाएंगे एडिट डॉक्यूमेंट यूनिट्स और इधर जाके हम नन कर लेंगे, then okay.
सी, और इधर पकड़ के हम ऐसे कर लेते हैं ज़रा, इसको हम कंस्ट्रक्शन में कन्वर्ट कर देते हैं। ओके, इसको हम ज़रा बाहर ले लेते हैं, इसको भी हम बाहर ले लेते हैं। अगला स्टेप क्या है, दो लाइन ले लेना हम लोगों को। चलिए फिर शुरुआत करेंगे। एक लाइन मैंने यहाँ से ऐसा लिया और इसको ही हम मिरर कर देंगे, mirror about this one, then okay. Symmetric करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने उसको मिरर किया है। ये टोटल ट्वेंटी है, यहाँ और यहाँ ट्वेंटी ले लेता हूँ, स्किप कर दो। उसके बाद क्या करना है, सेलेक्ट करिए इसके साथ, ये टच कर दिया, क्योंकि मिरर किया है तो इसलिए इधर का भी हो गया, एक झटके में दोनों काम। इस पॉइंट को लेते हैं, कंट्रोल इसको लिया, देन यहाँ से ले लो, ठीक। अब ये हमारा काम तो हो गया बॉस। अभी आपको ट्रिम करना है तो ट्रिम भी कर सकते हो। ये लिया ट्रिम, ड्रैग करके मैंने इन सबको हटा दिया, देख लो कमाल का है। अभी मुझे क्या करना है, इन सबको ऐसे सेलेक्ट कर लेना है एंड देन ये रहेगा सर्कुलर स्केच पैटर्न, ये लेता हूँ सिक्स। एक और चीज़ यहाँ पे थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ। क्यों मैंने बड़ा किया, क्योंकि कोइंसिडेंट करने में आसानी होती है, ठीक है। इसको सेलेक्ट करूंगा, कंट्रोल, इसको पकड़ा और यहाँ से मेक कोइंसिडेंट कर दो। ये देखिए पूरी तरह से हमारा ब्लैक आ गया है। अगला क्या है, ये देखिए दोनों साइड से हमें ये भी लेना है, ठीक। तो मैं तो कहूँगा यहाँ पर सेंटर रेक्टेंगल का इस्तेमाल हम कर सकते हैं, तो कुछ ऐसा जो बच गया है उसको हम पहले ट्रिम कर लेते हैं इस तरह से, एक एक करके हम ट्रिम करेंगे और ये हो गया। अगला क्या है, स्मार्ट डायमेंशन, ये हमारा थर्टी फाइव, ये हमारा ट्वेंटी थ्री, सेलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट करेंगे थर्टी फाइव और यहां से यहां तक ट्वेंटी थ्री। ये देख लीजिए हो गया काम। बस हमें इधर का ये सब हटा देना है। यस, कंप्लीटेड। डायमेंशंस को हम हाइड कर देते हैं ज़रा। सी, ये हमारा काम परफेक्टली हो चुका है। सी, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, अगर ये जो शार्प कॉर्नर्स हैं इन सब में अगर आपको थोड़ा थोड़ा फिलेट डालना रहे तो क्या करेंगे, लीजिए यहाँ पर एक एम एम का मैं फिलेट लेता हूँ, सबको ऐसे करके सेलेक्ट करेंगे, या तो यहाँ पे दो भी कर सकते हैं हम लोग। ये देख लीजिए थोड़ा थोड़ा ही लेना है, ओके। नहीं लेंगे तो भी चलेगा क्योंकि ड्राइंग में तो दिया नहीं है, बट मैंने दिखा दिया है। इसको हटा देता हूँ यार, यहाँ पर छूट गया था ट्रिम, है ना। तो ये हमारा काम हो गया। अभी फिनिश करेंगे इसको। ब्लैक होना चाहिए पूरी तरह से और यहाँ पर मैसेज आना चाहिए फुल्ली डिफाइंड, तब जाके समझो कि हमारा स्केच सही है।
यहाँ से हम कुछ इस तरह से ले लेते हैं, आपको 10 20 30 जो चाहिए ले लो, और यहाँ से आपको मिड प्लेन लेना है। सी हो गया हमारा काम, देन ओके कर दीजिए। ये देख लीजिए बन के तैयार। <laughs> हाँ, अगर आपको यहाँ बीच में एक और सर्कल चाहिए तो आप ले सकते हो, ठीक है। कैसे लेंगे, कोई इशू नहीं, अंडू करेंगे, कंट्रोल जेड, इस पे क्लिक करो, edit feature, sorry edit sketch, space normal. यहाँ से मैं क्या कर लेता हूँ, थोड़ा बड़ा सर्कल लेना है तो ले लीजिए, नहीं तो छोटा ही ले लेते हैं हम। ये, ये मैं बस ऐसा ही ले रहा हूँ, दिया नहीं है, ठीक है। यहाँ पर मैं 30 का ऑलरेडी आया होगा लगता है मुझे, तो यहाँ पे मैं 30 ले लेता हूँ या फिर 35 ले लो, चलो ऐसा कुछ ले लेंगे। Finish, space and isometric, sketch and extruded boss base. अब जरा गौर से देखिए, इसको हम अलग लेंगे, 20 ले लिया, मिड प्लेन, ओके। ये बीच वाला नहीं लेते तो भी चलता है, मैं बस ऐसे ही बत-, बता रहा हूँ, है ना, बाकी और कुछ नहीं। यहाँ पे हम 15 ले लेते हैं और मिड प्लेन ले लिया, देन ओके। सी ये हमारा काम हो गया। थोड़ा कम कर देंगे तो भी चलेगा, 10 का ले लेते हैं, 10 इंटर, ओके। Space isometric. अगला क्या है, हम ऐसे सेलेक्ट करेंगे, देन यहाँ से फिलेट, और 0.5 के आसपास ले लिया मैंने, ठीक है, ओके। ये देख लीजिए हमारा काम हो गया। Yes, finish. Space and isometric, और यहां से आप कलर ले लो, जो भी कलर आपको लेना है आप ले सकते हैं। से ओके टू इट। यहां से कार्टून इफेक्ट डाल देता हूं। <laughs> स्पेस एंड आइसोमेट्रिक, ये हमारा हो गया, देख लीजिए बन गया। कंट्रोल एस, आपको पता ही है ये 13 नंबर का होगा हमारा। ओके, उम्मीद करता हूं पिछले जो 12 स्केच हमने बनाए हैं वो भी आपने किया होगा, है ना। चलिए अभी इस पे जरा गौर से देखिएगा, इस ड्राइंग को बनाना है। इसको क्लोज कर देता हूं, एक नया फाइल लेता हूं। सी यहां पर देखिए 64 का है और ये अंदर वाला कितना 27 रेडियस है। 27 रेडियस मतलब 54 डायमीटर। यहां पे आपको सेंटर लाइन ले लेना है, इन्फिनाइट लेंथ, कुछ इस तरह से। ओके ओके, ये लेंगे हम 54 और ये मेरा सिक्स, अ, 64, यहाँ से हम 64 ले लेते हैं। और इधर जाके हम क्या करेंगे, None, then okay. See, अच्छा और कौन कौन सा लेना है? ये दोनों सर्कल तो ले लिया हमने। अब जरा ध्यान से देखिए, पीसीडी भी हमें लेना है। तो पीसीडी कितने का है? 113 डायमीटर। तो मैं क्या करता हूँ, फॉर कंस्ट्रक्शन, उप सॉरी इसको हटा देता हूँ, यहाँ से मैं 113 लेता हूँ पहले, 113 इंटर, और इसको हम कंस्ट्रक्शन में लेंगे, ठीक। यहाँ पर आपको स्केप करना चाहिए। अगला स्टेप है ये देखिए 45 डिग्री का, तो हमें एक लाइन लेनी चाहिए, सेंटर लाइन, यहाँ से यहाँ तक मैंने एक लाइन लिया, स्केप, डायमेंशन लेता हूँ 45, ओके। दो सर्कल, एक ये हो गया, दूसरा ये हो गया, स्केप इट. डायमेंशन क्या है बॉस? ये तेरह दूना छब्बीस और दस दूना बीस, तो यहाँ पर आपको 26 लेना है और ये मैंने 20 का लेना है, ठीक है, ओके। सी इतना काम हो गया। अगला स्टेप क्या है, तो यहाँ पर जरा गौर से देखो, यहाँ पर दो लाइन लेना है हम लोगों को कुछ इस तरह से। तो ज़्यादा कुछ नहीं सोचना है इसमें, बस दो लाइन ले लेता हूँ कुछ इस तरह से मैंने लिया और यहाँ से मैंने मिरर किया, मिरर अबाउट, ये लो। अच्छा, दोनों को हमें पैरेलल करना चाहिए, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी। और अंदर वाले के साथ, यानी ये अंदर वाले होल के साथ इसको टच किया गया है, तो मैं यहाँ पे इसको और इसको सेलेक्ट करता हूँ, दोनों को कोइंसिडेंट कर दिया, और वो भी अंदर वाले के साथ गया, तो ये पकड़ो और ये पकड़ो, दोनों को कोइंसिडेंट कर दो, तो एक को करेंगे तो हमारा दोनों काम हो जाएगा। अब बच गया है इसका लेंथ टोटल कितना डालना है, तो आप देख सकते हो यहाँ पे 10, तो मुझे इसको और इसको पकड़ लेना है, टेन एम का ले लेना है। सी इतना काम हो गया हमारा। अच्छा, मन करे तो आप ट्रिम कर सकते हो, बट बाट बट हम लोग बाद में करेंगे, ठीक है। तो चलिए बाहर वाले के साथ यहाँ पर फिलेट डालना है, तो फिलेट डालिए। आ, मुझे क्या लग रहा है, सो देखिए दोनों बाहर वाले सर्कल से इसको और इसके साथ लेना है, तो आप आर्क ले लो यहाँ से और ऐसा ऐसा कुछ, स्केप, ये लिया टेंजेंट, ये लिया टेंजेंट, ठीक। रेडियस कितना है, रेडियस यहाँ पर 20 का है, तो आपको 20 लेना है। ओके, now what, अभी हम इसको क्या करेंगे, मिरर करेंगे। इसको सेलेक्ट कर लो, mirror, mirror about this one, ये हमारा काम हो गया, दिख रहा है।
अब चलिए फिर सबको सेलेक्ट करेंगे और पैटर्न करेंगे। इस तरह से हम सबको सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ से सर्कुलर पैटर्न चार ही लेना है, ले लिया, बट इसका ये रेडियस वगैरह हम थोड़ा सा इधर कर देंगे और ओके करेंगे। अभी देखिए क्या करना है, इसको सेलेक्ट करो, कंट्रोल इसको सेलेक्ट करो और यहाँ से मर्ज कर दो या कोइंसिडेंट कर दो। अभी मुझे डायमेंशंस को हाइड करना चाहिए और जो जो ट्रिम करना है सब ट्रिम कर लो। देखो सबसे पहला तो आप ये हटाओ, ये हटाओ, समझे ना, ये सब हमें नहीं चाहिए, तो जो जो चाहिए वो रखो, जो जो नहीं चाहिए उसको हटाओ। यस, और अगला स्टेप क्या है, तो डायरेक्ट यहाँ से लेकर के यहाँ तक हटा दो, यहाँ से पकड़ के यहाँ तक हटा दो, इसकी कोई ज़रूरत नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं, दिख रहा है बराबर। चलो फिर मैं ड्रैग कर लेता हूँ डायरेक्ट, इसको भी ड्रैग किया, इसको भी ड्रैग किया, ओके। नाउ अगेन इसी तरीके से इसको हटाओ, इसको हटाओ, शाबाश। फिर यहाँ से ऐसा, एंड then इन सबको भी हटा देता हूँ। ये देख लीजिए हमारा काम हो गया, कहीं पर भी कोई इशू नहीं है ना, और किसी तरह के प्रॉब्लम आ आए तो उसको हम ठीक कर सकते हैं। तो ये देखो मेरा पूरा परफेक्ट है, कोई इशू नहीं यहाँ पे, सब कुछ परफेक्ट है। यहाँ पर अंडर डिफाइंड बोल रहा है, मतलब कुछ तो गड़बड़ है, है ना। देख लेते हैं ज़रा क्या गड़बड़ है क्या नहीं है, सो है ना। तो मैं क्या करता हूँ, इसको इसको सबको मैं इक्वल करके एक बार चेक करता हूँ। यहाँ से मैंने इक्वल कर दिया, ये देखिए ये लगता है गड़बड़ हो गया था, तो इसीलिए यहाँ ब्लू ब्लू दिख रहा था। अभी देखिए फुल्ली डिफाइंड हो गया है। तो बस हो चुका हमारा काम, और क्या करना है। अच्छा एक बार देख लेते हैं, बिल्कुल परफेक्ट आ गया है हमारा, ठीक है, यस बिल्कुल हो गया हमारा काम। ये ऐसा ही काम होता है हमारा, ठीक है। <laughs> हाँ अगर इसमें थोड़ा बहुत फिलेट फिर से डालना रहे दो एम एम तीन एम एम का तो आप ले सकते हो, ये अपने मर्जी से है, है ना। अगर लेना है तो ले लो, नहीं तो कोई ज़बरदस्ती नहीं है। ओके कर दो, सी क्लोज कर देता हूँ। अगर आपका मन करे तो एक सर्कल यहाँ पर भी ऐड कर दो, पैंतीस के आसपास ले लेता हूँ मैं। क्लियर, फिर से ये अंडर डिफाइंड हो गया, मतलब इसको इसको इक्वल कर दिया है ना मैंने, क्यों हिल रहा है फिर, अंडू करता हूँ ज़रा। और यहाँ पे कुछ तो देखना होगा यार, ये हमारा यस यस यस, ये हमारा हो तो गया था, कॉन्सेंट्रिक कर दो। यस, ये सेंटर से हिल गया था, तो कॉन्सेंट्रिक भी कर सकते हैं, इक्वल भी कर सकते हैं। ये देख लो, काम हो गया हमारा फुल्ली डिफाइंड। अभी सर्कल ले लेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ले लीजिए। कॉन्सेंट्रिक नहीं था वो सब, मैंने ड्रैग किया था तो मैं भी थोड़ा सा हिल गया होगा। और इस तरह से ये हमारा काम हो गया, देख लो। फिनिश करेंगे, स्पेस एंड आइसोमेट्रिक। नाउ यहाँ फीचर, देन एक्सट्रूडेड। इधर से हम आ, ये तो पूरा पूरा ऐसा हो गया हमारा, ये जो है ना हमारा, ये पूरा हॉलो रहेगा। और बाहर वाला देखते हैं क्या होगा। हालांकि ये सर्कल की तो हमें कोई ज़रूरत थी नहीं, बट लेना है तो हम ले सकते हैं। डिलीट करेंगे हम इसको, फिनिश। चलिए अभी मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ, यहाँ से मैंने इसको लिया बस, एंड देन यहाँ आपको 10 ले लेना है और यहाँ से आप मिड प्लेन कर सकते हो, कर दो। फाइनली डन, ओके। सी, तो यही है इसका डिज़ाइन, ऐसा ही है। स्केच के साथ खेलना पड़ेगा हम लोगों को, बड़े बड़े ड्राइंग में दिक्कत नहीं आनी चाहिए, ठीक है। ये हमारा काम हो गया। ये शार्प है पूरी तरह से, मैंने फिलेट ले लिया है, आप नहीं लेंगे तो भी चलेगा। यहाँ से मैंने फिलेट ले लिया, जितना का भी लेना है ले लीजिए, पॉइंट फाइव का कर देता हूँ and say okay to it, and that's all about it. चलिए फिनिश हो गया। कम करना है थोड़ा सा तो कम भी कर सकते हैं, पॉइंट टू फाइव कर दो। यहाँ पे zero point two five enter, okay. Space and isometric, see, space and isometric. Colour वगैरह लेना है ले लीजिए, जो भी लेना है ले लो। यहाँ से सबको सेलेक्ट कर लेते हैं, ओके। सी, इसको भी हम कर देंगे सेव, कंट्रोल एस। यहाँ पे हमारा 14 रहेगा, ओके। कंप्लीट हो गया दो ड्राइंग। अब जरा इसको गौर से देखो, ये भी बिल्कुल सिंपल ही है। इसको हम क्लोज करेंगे, एक नया फाइल पार्ट, देन ओके। उसी तरीके से डायरेक्ट आप एक्सट्रूड भी ले सकते हो, बट यहाँ से स्केच लेना बेहतर रहेगा। और centre line infinite length, vertical horizontal centre lines, okay, close it, ठीक है। क्या करना है, एक दो तीन चार, चार सर्कल पहले ले लेना है, तो ये पंद्रह दूना तीस, पंद्रह दूना तीस ले लेना है, इसका डायमीटर थर्टी, और बाहर वाला कितना है, बाहर वाला पच्चीस दूना पचास, एंटर, 50 हो गया। उसके बाद ये 42 दूना चौरासी, 84, ओके। और बाहर वाला कितना, 50 दूना 100, 50 दूना 100, ये हो गया हमारा। अब यहां से हमें दो स्लॉट भी लेना है, स्किप कर देता हूं, ये प्रिसीजन थोड़ा कंट्रोल कर लेते हैं। ओके, यहां से हमको दो लेना है, एक तो मैंने ऐसा ले लिया, दूसरा उप्स गलत हो गया मुझसे, स्किप कर देता हूं, फिर से लेता हूं, सेंटर से ही लेना है, ऐसा कुछ ले लिया, ठीक है। अभी डायमेंशंस डाल देंगे, तो कितना है डायमेंशन लेना, ये देखिए सेंटर से 72 है, यहां से यहां तक 72, ओके। ये हमारा 60 total, centre to centre 60, okay. Now यहां पे दिया हुआ है 10 रेडियस और 15 रेडियस, तो आप यहां पे डाल सकते हो, ये 10 रहेगा रेडियस और ये 15 रेडियस। सी हो गया फिनिश। अब क्या करें, अब हमें करना है, ये देखो फिलेट लेना है, तो 5 5 का यहाँ फिलेट है, तो 5 का फिलेट मतलब क्या, यहाँ से हमें आ, आर्क लेना चाहिए। इसको सेलेक्ट करो, इसको सेलेक्ट करो, समझे ना, इन दोनों को हम टेंजेंट कर देंगे और इसका रेडियस 5, यस हो गया। अभी इसको ही हम मिरर कर देंगे, ओके। ना इसको ट्रिम करना है तो अभी ऐसे करके ड्रैग कर दो, ओके ओके, ट्रिम कर दिया। ये तो हमारा ब्लू हो गया। अब इसको क्या करें, ध्यान से देखो, इसको सेलेक्ट करो और यहाँ टेंजेंट करो, इसको सेलेक्ट करो और यहाँ पे टेंजेंट करो, फिर इसको भी पकड़ लो, एक बार टेंजेंट कर दो, फिर इसको भी पकड़ लो, यहाँ से टेंजेंट कर दो। उसी तरीके से यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, लेकिन फिर भी हमारा ये काम हुआ नहीं। तो क्या किया जाए इसमें, जरा चेक करके देखेंगे क्या हुआ है क्या नहीं। हम लोग चेक करेंगे, इसको ड्रैग करके चेक करेंगे। अच्छा मुझे लगता है ये नीचे ऊपर हो गया होगा, नहीं हुआ है। ये देखो हमारा हिल रहा है, इसका क्या मतलब हुआ, ये और ये जो है कोइंसिडेंट नहीं है। ये देखो, तो हिला के देखेंगे तो हमको पता चल जाएगा। क्लियर हो गया। तो अभी मैं इस तरह से सबको सेलेक्ट कर लेता हूं, देन मिरर, गड़बड़ हो गई, अंडू करता हूं। पहले मिरर ले लो, यहां से हमने सेलेक्ट किया, देन मिरर अबाउट और इसको सेलेक्ट करेंगे, देन ओके।
बाद में आपको ये भी हटा देना चाहिए, ठीक है। इतना काम होने के बाद अगला स्टेप क्या है बॉस, देखिए ये है हमारा, ये 12 का है, ठीक है। तो यहाँ हमें 45 डिग्री का एक लाइन लेनी चाहिए पहले, और ये हमारा जो है ना वो कंस्ट्रक्शन में है। चलिए ठीक है, उसको हम कंस्ट्रक्शन में बाद में करेंगे, पहले तो इसको रहने देते हैं क्योंकि ये हमारा सर्कुलर ही दिख रहा है, तो ये सब हमें हटाना पड़ेगा ट्रिम करके, तो वो हम रहने देते हैं पहले तो, ठीक है। चलिए फिर यहाँ से हम पहले एक सेंटर लाइन ले लेते हैं, यहाँ से, यहाँ से पकड़ के यहाँ तक। ओके, नाउ इसका जो है एंगल 45 डिग्री। चलिए इतना काम हो गया, इसको मैं ज़रा साइड कर देता हूँ। अब ज़रा ध्यान से देखो, ऑफसेट लेना है या तो फिर आप दो लाइन ले लो, यहाँ से पकड़ के, वन सेकेंड गड़बड़ हो गई ज़रा, इसको डिलीट कर देंगे। ये हमारा टोटल यहाँ से पकड़ के यहाँ तक जाना है, और इसको सेलेक्ट कीजिए, मिरर लीजिए, मिरर अबाउट, ये ले लेता हूँ। अभी इसको पकड़ो, कंट्रोल इसको पकड़ो, यहाँ से आप पैरेलल कर सकते हो, पैरेलल कर दो, और दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना है, 12 का है, 12, ये हम 12 ले लेते हैं। यस, अगला क्या करें, इसको सेलेक्ट करो, कंट्रोल इसको सेलेक्ट करो, यहाँ से कोइंसिडेंट कर दो, इसको पकड़ो, इसको पकड़ो, यहाँ से कोइंसिडेंट कर दो, ठीक है। तो इस तरह से ये हमारा काम तो हो गया। अभी मैं दोनों लाइन को अच्छे से सेलेक्ट कर लेता हूँ, या तो फिर पहले तो हम क्या करेंगे, इसको और इसको दोनों को कंट्रोल प्रेस करके सेलेक्ट किया, और इधर से आप सर्कुलर ले लो, ज़्यादा नहीं, बस 5 ही लेना है, तो एक ही बढ़ाना है हम लोगों को। और ध्यान रखो इसका थोड़ा सा मैं डिस्टेंस वगैरह कंट्रोल कर लेता हूँ बाहर, और यहाँ से कोइंसिडेंट कर दीजिए, हो गया काम। अब बाद में हमें ट्रिम करना है तो ट्रिम भी कर दो, ड्रैग करके लेना है, पावर ट्रिम हट गया, यहाँ से भी ले लो, देन यहाँ से भी ले लो, ये हो गया हमारा, ये हो गया, ठीक है। और इस तरह से हम जितने भी अनवांटेड थे सबको हटा दे दिए। चलो ये हमारा हो गया, आई थिंक उल्टा कर दिया हमने, अंडू करते हैं <laughs> अंडू कर लेते हैं, उल्टा कर दिया, जो चाहिए था वो हमने हटा दिया और जो नहीं चाहिए था वो हमने रख लिया। चलिए कुछ नहीं करना है, ये हटा दो, ये हटा दो, ये हटा दो, ये भी, ये भी, और इधर से छोटा वाला भी, यहाँ से ये और यहाँ से ये। ओके, अगला क्या है, तो ये अंदर वाला हटाना हम लोगों को, ठीक है, कोई इशू नहीं। देखो कुछ इस तरह से चाहिए था, हमने लास्ट टाइम में क्या किया था, उल्टा कर दिया था <laughs> ये भी छूट गया था, इसको भी हम हटा देते हैं।
ओके फिनिश्ड। तो बस यही है इसका ड्राइंग। स्केप करेंगे, आप देख सकते हो जहां जहां पर आपको फिलेट चाहिए ले सकते हो, और यहां पर देखो फुल्ली डिफाइन आ गया है। तो ये सारे मेथड्स हैं, जो भी चाहिए दो तीन का मैंने लिया और सबको सेलेक्ट कर लेता हूं। जितने भी यहां पर शार्प कॉर्नर्स हैं वहां पर एज हो राउंड हो जाएगा। Finish, space, isometric, features, extruded boss base. यहां से मैंने दस का या पंद्रह का ले लेता हूं, ये लिया मिड प्लेन, देन ओके। यहां आपको स्केच करना है एंड देन आप ऐसे ले सकते हैं, दस या आठ का ले लो, मिड प्लेन, देन ओके। ये हमारा हो गया कंप्लीट। या तो इसको बड़ा कर सकते हो, इसको छोटा कर सकते हो, आपकी मर्जी है, ऐसा कुछ नहीं है, है ना। टारगेट तो हमारा पता ही है कि बाबा हम लोगों को अभी फोकस किस में करना है, सिर्फ स्केच में, ठीक। तो ये हमारा काम हो गया। चलिए मैं थोड़ा सा फिलेट डाल देता हूं सब में। यहां पर 0.5 mm, then okay, yes, finish, ठीक। तो ये तो हो गया भाई। अभी कलर वगैरह डाला है तो डालिए, ओके सी। अच्छा, इतना बनाने के बाद अगर यहाँ पर भी कुछ आपको सर्कल वर्कल चाहिए अगर थोड़ा बहुत, तो आप ले सकते हो। स्केच कीजिए, यहाँ पर जाइए एडिट में, स्पेस और नॉर्मल। अगर आपको लगता है बाबा यहाँ पे कोई आ, यहाँ सेंटर में आपको कोई होल वगैरह लेना है तो आप ले सकते हो, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में चाहिए हम लोगों का, क्योंकि जो भी चाहिए आप ले लो, नहीं तो रहने देते हैं, क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। चलो यहाँ पे आई होप ये तीनों तीनों असाइनमेंट आपको समझ में आ गया होगा। सेव कर देते हैं। यहाँ से मैंने पंद्रह पार्ट नंबर डाल दिया। चलो अब भी तुरंत आपने देखा ये खत्म हुआ, तो अब भी आप लग जाओ काम पे। अब भी ये तीनों असाइनमेंट्स बना के सेव कर लो, उसके बाद दूसरा कोई काम करना, ठीक है। प्रैक्टिस करोगे तो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। हम्म, चलो मिलेंगे फिर अगले सेशन में। Bye bye.